हाय फ्रेंड्स, आज देखते हैं टॉप बेस्ट फाइव स्मार्टफोन जो कि टेन थाउजेंड के अंदर आते हैं, प्लस माइनस फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पे क्राइटेरिया ये रहेगा स्मार्टफोन की रैंकिंग का कि सबसे पहले पावरफुल प्रोसेसर होना चाहिए, बेटर स्क्रीन होनी चाहिए, प्रोसेसर का जो रैंकिंग है वो एंटुटू बेंचमार्क में काफी अच्छा होना चाहिए, कम से कम चार लाख का स्कोर करना चाहिए, लॉन्गर बैटरी लाइफ होनी चाहिए, बेटर कैमरा होना चाहिए एंड लेटेस्ट ओएस में एंड्रॉइड थर्टीन या फोर्टीन कम से कम होना चाहिए। तो फिफ्थ नंबर पे आता है iQOO की तरफ से iQOO Z9 Lite। ये आपको ten thousand four hundred ninety nine का मिलेगा। Four and one twenty eight G B variant option ये देता है। इसमें आपको L P D D R four X RAM मिलेगा, वन ट्वेंटी एट जी बी जो है वो E M M C five point one का सपोर्ट मिलेगा। प्रोसेसर डायमेंसिटी सिक्स थ्री डबल जीरो है। कैमरा इसका फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का बैक होगा, एट मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा होगा। डिस्प्ले साइज 6.56 इंच की H D plus L C D panel होगी जो कि नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट करती है। बैटरी कैपेसिटी फाइव थाउजेंड एम एच की होगी, फिफ्टीन वॉट का सपोर्ट करती है। एंड्रॉइड में एंड्रॉइड फोर्टीन का सपोर्ट मिलेगा। फिफ्थ नंबर पे ही आता है वीवो की तरफ से T three Lite। iQOO Z nine Lite and T three Lite exact same है। यहाँ पे इसका भी प्राइस पॉइंट सेम है ten thousand four hundred ninety nine, same specs मिलेगा, प्रोसेसर भी वही है, कैमरा भी वही है, डिस्प्ले साइज भी वही देखने को मिलेगा, बैटरी कैपेसिटी भी सेम है एंड एंड्रॉइड फोर्टीन का ही सपोर्ट मिलेगा। फोर्थ नंबर पे आता है Redmi की तरफ से Redmi 13C 5G। ये आपको मिलेगा nine thousand four hundred ninety nine का, अमेजोन पे मिल जाएगा। इसमें सीपीयू आता है डायमेंसिटी सिक्स वन डबल जीरो प्लस। ये ऑफर करता है four G B RAM and one twenty eight G B U F S two point two का स्टोरेज, जबकि जो iQOO Z nine Lite and T three Lite था ये E M C five point one का सपोर्ट देता था। एंड यहाँ पे जो आपको कैमरा सपोर्ट मिलेगा वो है fifty plus zero point zero eight mega pixel and five mega pixel का फ्रंट होगा। डिस्प्ले साइज 6.74 इंचेस का एच डी प्लस डिस्प्ले है, I P S L C D है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। बैटरी कैपेसिटी फाइव थाउजेंड एम एच, एटीन वाट को सपोर्ट करता है एंड एंड्रॉइड यहाँ पे एंड्रॉइड फोर्टीन का सपोर्ट देखने को मिलेगा। सेम यहाँ पे Poco M six five G आता है, Redmi 13C का रीब्रांडेड है। ये आपको प्राइस पॉइंट नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड नाइनटी नाइन का ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे प्रोसेसर भी सिमिलर है बट ये डिफरेंस ये देता है कि सेम प्राइस पॉइंट पे सिक्स जीबी रैम ऑफर करता है, L P D D R four X RAM ही है and U F S two point two support मिलेगा, वन ट्वेंटी एट जीबी। कैमरा बाकी यहाँ पे आपको सेम सपोर्ट देखने को मिलेगा, डिस्प्ले साइज भी वही है, बैटरी कैपेसिटी भी सिमिलर है, लेकिन यहाँ पे एंड्रॉइड सपोर्ट जो देखने को मिलेगा वो एंड्रॉइड थर्टीन है। थर्ड पोजीशन पे आता है Realme की तरफ से Realme C65। यहाँ पे प्राइस पॉइंट इसका टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड नाइनटी नाइन है। इसमें आता है डायमेंसिटी six three double zero four and sixty four G B offer करता है ये। U F S two point two का स्टोरेज है बट सिक्सटी फोर यहाँ पे कंसीडर थोड़ा करना मुश्किल हो जाएगा। अगर आप कोई ऑफर लगा देते हैं तो यहाँ पे आपको नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का भी देखने को मिल सकता है। कैमरा यहाँ पे फिफ्टी मेगापिक्सल प्लस ए आई का बैक है, एट मेगापिक्सल फ्रंट है। डिस्प्ले साइज की सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले है, I P S L C D panel है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। बैटरी कैपेसिटी फाइव थाउजेंड एम एच की है, फिफ्टीन वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करती है। एंड्रॉइड में यहाँ पे आपको एंड्रॉइड फोर्टीन का सपोर्ट देखने को मिलेगा।
And same Realme C sixty five की तरह ही Narzo N sixty five है, जो कि एक रीब्रांडेड वर्जन है। इसका भी प्राइस पॉइंट सेम 10,499 मिलेगा, बट ये बेटर स्पेक्स ऑफर करता है। डायमेंसिटी 6300 प्रोसेसर तो सेम है, लेकिन यहाँ पे four G B L P D D R four X RAM के साथ one twenty eight G B U F S two point two storage मिल जाता है। तो सी सिक्सटी फाइव को कंसीडर करने से अच्छा आप ये एन सिक्सटी फाइव कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का प्राइस पॉइंट यहाँ पे सेम है। यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का ऑप्शन मिल जाता है एंड बाकी camera support, display support, battery capacity and Android सब सिमिलर है। सेकेंड नंबर पे आता है मोटोरोला जी थर्टी फोर। ये टेन थाउजेंड से थोड़ा ऊपर निकल जाता है, टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, लेकिन यहाँ पे मैंने इसलिए इसे रखा है क्योंकि ये हमेशा नीचे ऊपर करता रहता है। ये आपको नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको स्नैपड्रैगन 695 का सपोर्ट मिलेगा, four G B L P D D R four X RAM होगा, one twenty eight G B U F S two point two का सपोर्ट मिलेगा। कैमरा यहाँ पे 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का बैक होगा एंड 60 मेगापिक्सल का फ्रंट होगा। डिस्प्ले साइज 6.5 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले होगी, आई पी एस पैनल होगा एंड 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा। वहीं पे जो बैटरी कैपेसिटी है वो 5000 एम एच की है, 20 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। एंड्रॉइड यहाँ पे एंड्रॉइड 13 का सपोर्ट मिलेगा। फर्स्ट नंबर पे आता है प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग Poco M6 Pro। ये 10,499 का देखने को मिलेगा। इसमें आपको प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 देखने को मिलेगा। इसका जीपीयू स्नैपड्रैगन 695 से थोड़ा वीक है। अगर आप परफॉर्मेंस वाइज जाना चाहते हैं तो मोटोरोला जी थर्टी फोर एक बेटर ऑप्शन रहेगा, बट यहाँ पे ओवरऑल सीपीयू परफॉर्मेंस को देखेंगे तो स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 अच्छी परफॉर्मेंस निकालता है। ये ऑफर करता है six G B L P D D R four X RAM, one twenty eight G B U F S two point two storage. Camera में 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का बैक होगा, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट होगा। डिस्प्ले इसका काफी बेटर है, 6.79 इंच की F H D plus display देखने को मिलती है, I P S L C D panel है एंड 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। बैटरी कैपेसिटी 5000 एम एच की है, 22.5 वॉट का चार्जर बॉक्स में मिलता है एंड यहाँ पे एंड्रॉइड 13 का सपोर्ट मिलेगा, एम आई यू आई 14 पे बेस्ड है। तो जो Poco M6 Pro है अभी के करंट प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी अच्छी स्पेसिफिकेशन दे रहा है, ये नंबर 1 पोजीशन पे रहेगा। अगर आपको मोटोरोला जी थर्टी फोर nine thousand nine hundred ninety nine या फिर 10,000 से थोड़ा ऊपर नीचे मिल रहा है तो आप उसे कंसीडर कीजिएगा, काफी अच्छा स्पेक्स देता है। अदरवाइज आप एक और फोन देख सकते हैं Realme Narzo 70X, ये भी आपको 10,000 के प्राइस पॉइंट के आसपास का देखने को मिलेगा एंड इसका स्पेसिफिकेशन भी काफी अच्छा है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.